Bollywood में भी हॉलीवुड की तरह यूनिवर्स फिल्म का दौर शुरू हो गया है। हाल ही में आई pathaan movie में इसकी झलक भी देखी जा सकती है, जिसे एक स्पाई यूनिवर्स कहा जा रहा है। अब ऐसी ही फाइव सिनेमेटिक यूनिवर्स मूवी आने वाली हैं, जो पूरी तरह से धमाल मचाने के लिए तैयार हैं। आदाब, मैं यास्मीन और आप देख रहे हैं Zee Salaam डिजिटल। पहले बात करते हैं यूनिवर्स मूवी होती क्या है। दरअसल ये ऐसी दुनिया होती है जहां पर कई कहानियां एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। हर कहानी पर आपको एक अलग फिल्म भी देखने को मिल जाएगी, यानी इन फिल्मों का टाइमलाइन, किरदार, जगह, कहानी सब एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं। जैसा आपने pathaan movie में देखा, टाइगर एक अलग किरदार है, लेकिन उसे pathaan की कहानी के साथ जोड़ दिया गया। इसे स्पाई यूनिवर्स कहा जाता है। अब Bollywood में ऐसी ही सिनेमेटिक यूनिवर्स फिल्में आने वाली हैं, जिसमें पहला नाम है रोहित शेट्टी का कॉप यूनिवर्स। इस यूनिवर्स में शामिल है सिंघम, सिंघम टू और रणवीर सिंह को लेकर बनाई गई फिल्म सिम्बा। इस फिल्म में अजय देवगन और अक्षय कुमार कैमियो में दिखाई दिए। इस यूनिवर्स में अब तक चार मूवी बन चुकी हैं। अब अप्रैल 2023 से रोहित शेट्टी सिंघम थ्री की शूटिंग करने जा रहे हैं। दूसरा है प्रशांत नील यूनिवर्स। केजीएफ और केजीएफ चैप्टर टू इसी यूनिवर्स की फिल्में हैं। इस यूनिवर्स की अगली फिल्म है प्रभास स्टारर सालार। उसके बाद वो एनटीआर जूनियर के साथ भी एक फिल्म बना रहे हैं, जिसे फिलहाल एनटीआर इकतीस के नाम से बुलाया जा रहा है। तीसरा है Raj and DK universe. Raj and DK की डायरेक्टर जोड़ी ओटीटी यानी डिजिटल पर स्पाई यूनिवर्स बनाने जा रही हैं। इस यूनिवर्स में आपको the family man और फर्जी सीरीज के किरदार एक दूसरे के साथ देखने को मिल जाएंगे। चौथा है हॉरर कॉमेडी यूनिवर्स। इस यूनिवर्स में स्त्री, रूही, भेड़िया जैसी फिल्में आ चुकी हैं। आने वाले दिनों में इस सीरीज में मुंजा नाम की नई फिल्म की एंट्री होनी है और फिर स्त्री टू भी आनी है। और पांचवा यूनिवर्स है लोकेश सिनेमेटिक यूनिवर्स। इस यूनिवर्स में फिल्म कैथी, विक्रम शामिल हैं। अब इस यूनिवर्स में लियो नाम की फिल्म बनाई जा रही है, जो विक्रम के बाद की दुनिया में घटेगी। साथ ही फिल्म विक्रम टू भी आनी है। इन सभी फिल्मों के किरदार एक दूसरे के साथ नजर आते रहेंगे।